हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम बात करेंगे operating system के बारे में। इसके अलावा अगर आपको Linker and Loader, Motherboard, Software और CPU के बारे में जानना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको इनका लिंक दिया गया है, आप उन वीडियोस को भी चेक कर सकते हैं। तो operating system की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे सबसे पहले operating system का मीनिंग, देन इसके functions, type, example and advantages. तो स्टार्ट करते हैं operating system के मीनिंग के साथ। Operating system वो Software है जो सबसे पहले लोड होता है कंप्यूटर में जब यूज़र सिस्टम को ऑन करता है। तो जब भी आप अपना मोबाइल, लैपटॉप, कंप्यूटर या कोई भी ऐसे कंप्यूटरिस्टिक टेक्नोलॉजी को ऑन करते हैं तो operating system सबसे पहला Software होता है जो कंप्यूटर में लोड होता है। ये हेल्प करता है यूज़र और सिस्टम के बीच में एक कम्युनिकेशन क्रिएट करने में। तो मान लीजिए अगर आपके पास कोई सिस्टम पड़ा है, चाहे लैपटॉप या कंप्यूटर, आपके पास मॉनिटर भी है, CPU भी है, लेकिन फिर भी अगर उसमें operating system इंस्टॉल्ड नहीं है तो आप उसका यूज़ नहीं कर सकते। तो इसलिए एक operating system यूज़र और सिस्टम के बीच में कम्युनिकेट करने में हेल्प करता है। Operating system की हेल्प से user M S Office, Notepad, games, music etcetera जैसी चीज़ों को यूज़ कर सकता है, उन्हें रन कर सकता है। अगर यूज़र को कंप्यूटर में कोई भी टास्क परफॉर्म करना है तो उसके लिए आपके सिस्टम में एक operating system होना बहुत ज़रूरी है। इसके बिना आप सिस्टम पर काम नहीं कर पाएंगे। इसे हम कुछ इस तरह समझ सकते हैं कि एक computer Start कैसे होता है। हमने काफ़ी बार अपने कंप्यूटर सिस्टम को यूज़ किया है, लेकिन एक पैटर्न या सिस्टम क्या होता है, कैसे वो स्टार्ट होता है कंप्यूटर को, वो हम देखेंगे। देखिए, सबसे पहले आप कंप्यूटर को टर्न ऑन करते हैं, मतलब आप उसकी पावर ऑन करते हैं। देन रोम में बायोस करके एक सिस्टम या Software होता है। बायोस की फुल फॉर्म है बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम। ये कंप्यूटर की रोम में जाके लोड हो जाता है। रोम क्या है अगर आपको ये जानना है तो आप यूट्यूब पे सर्च कर सकते हैं रोम बाय student notes, तो आपको उसका वीडियो अवेलेबल हो जाएगा। तो सबसे पहले आपने कंप्यूटर की पावर को ऑन किया, देन जो बायोस था वो आपकी रोम में लोड हो गया। देन थर्ड स्टेप में आपकी हार्ड ड्राइव में OS होता है, मतलब operating system होता है। तो सिस्टम क्या करता है, इस operating system को आपकी रैम में लोड कर देता है। अब ऐसा क्यों होता है? क्योंकि रैम सबसे फास्टेस्ट मेमोरी है। CPU, रैम ये काफ़ी फास्ट रन करती हैं, तो आपके operating system को रन करने के लिए एफिशिएंसी से या फास्ट वे में तो आपका जो सिस्टम है वो इस operating system को रैम में लोड कर देता है। अब सिस्टम आपका रेडी हो जाता है यूज़ करने के लिए। operating system आपका लोड हुआ, स्टार्ट हुआ और विंडो आपकी ओपन हो जाती है। अब कोई भी एप्लीकेशन जो आप रन करेंगे वो रैम में जाके लोड हो जाती है। सीपीयू रिक्वेस्ट करता है रैम से डेटा लेने को और उसे प्रोसेस करने को। अगर आप कोई भी काम करते हैं अपने सिस्टम में, चाहे आप गेम खेल रहे हैं, म्यूज़िक सुन रहे हैं या वीडियोस देख रहे हैं, तो वो सारी जाके पहले रैम में रन होती हैं ताकि ज़्यादा स्पीड वे में वो चल सकें। तो कंप्यूटर को आपने स्टार्ट किया, बायोस एक System Software रोम में चला गया, operating system आपका रैम में चला गया, सिस्टम आपका रेडी हो गया यूज़ करने के लिए। आप उस पर कोई भी काम कर सकते हैं, सेव कर सकते हैं उनको, एप्लीकेशंस को ओपन कर सकते हैं, क्लोज़ कर सकते हैं। और अगर कोई भी ऐसी फ़ाइल है जो कि आप अपनी स्टोरेज डिवाइस में सेव करके नहीं रखते हैं तो वो लॉस्ट हो जाती है। तो इस तरह से कंप्यूटर स्टार्ट होता है और काम करता है। नेक्स्ट है Function of operating system. तो कौन-कौन से फंक्शन है? ये चार फंक्शन है, इन्हें डिटेल में वन बाय वन डिस्कस करते हैं। सबसे पहला है प्रोसेसिंग मैनेजमेंट। अब इसमें operating system क्या करता है, वो सीपीयू को one by one data send करता है। सीपीयू देन इस डेटा को प्रोसेस करता है और ये इंश्योर करता है कि सारा फंक्शन प्रॉपरली परफॉर्म हो सके। दूसरा है मेमोरी मैनेजमेंट। ये फाइल, इंफॉर्मेशन, डेटा को सेव करके रखता है और इनपुट डेटा को स्टोर करने में हेल्प करता है जब भी किसी प्रोग्राम को रन किया जाता है। तो प्रोसेसिंग मैनेजमेंट में आपका सीपीयू है जो कि सारे टास्क, एल्गोरिथम, कैलकुलेशंस को परफॉर्म करता है। वो operating system ये देखता है कि सीपीयू जो है वो अपना काम सही तरह से करे। डेटा को भी स्टोर करने में हेल्प करता है, जो भी आप कमांड्स देते हैं, चाहे वो शॉर्ट टर्म के लिए या टेम्प्रेरी हो या फिर परमानेंट हो, उन सभी को ये मैनेज करके रखता है। थर्ड है डिवाइस मैनेजमेंट। तो सिस्टम के साथ बहुत सारी इनपुट आउटपुट डिवाइसेस होती हैं। अगर आपको इनके बारे में जानना है तो यूट्यूब पे आप सर्च कर सकते हैं इनपुट डिवाइसेस या output devices by student notes, और मैं कोशिश करूँगा कि वीडियो को डिस्क्रिप्शन में भी आपको इनका लिंक प्रोवाइड कर दूँ। तो एक operating system कंट्रोल करता है इनपुट और आउटपुट डिवाइसेस की वर्किंग को। अगर हम कोई कमांड दे रहे हैं कीबोर्ड से या माउस से और कोई भी हमारे पास आउटपुट आ रही है मॉनिटर के थ्रू, तो वो अच्छे से एप्लीकेबल हो जाए, डिवाइसेस को अच्छे से मैनेज करके रखे, कनेक्ट करके रखे, ये काम भी होता है आपके operating system का। फोर्थ है सिक्योरिटी मैनेजमेंट। Operating system ये चेक करता है कि सिस्टम में किसी भी तरह का कोई थ्रेट या मिलिशियस एक्टिविटी तो नहीं हो रही है। कई बार आपके सिस्टम में वायरस आ जाता है या सिस्टम हैक हो जाता है, तो उस समय operating system ही प्रोटेक्ट करता है इन सब एक्टिविटी से कि अगर उसे कोई लगता है कि कोई ऐसी एक्टिविटी हो रही है कि आप जो फाइल डाउनलोड कर रहे हैं उसमें कोई वायरस है या कोई ऐसा क्लिक कर रहे हैं, तो वहाँ पे वो आपको एक बार थ्रेट दे देता है कि ये लिंक जेन्युइन नहीं है, या वो स्कैन करता रहता है आपकी फ़ाइल्स को टाइम टू टाइम ये चेक करने के लिए कि उसमें से कोई फ़ाइल ऐसी ना हो जो कि प्रोटेक्टेड ना हो। तो स्कैन करने के बाद ये अलर्ट देता है कि आपको अप्रोप्रिएट एक्शन लेना होगा ताकि कोई डैमेज ना हो जाए। देन अब बात करेंगे Types of operating system की। सबसे पहला है सिंगल यूज़र। सिंगल यूज़र में आप एक टाइम पर एक ही यूज़र एक सिस्टम को यूज़ कर सकता है। देन सेकंड है मल्टी यूज़र। मल्टी यूज़र में काफ़ी सारे यूज़र एक operating system के साथ लिंक्ड होते हैं। कोई भी पर्सन किसी दूसरे कोने में बैठा आपके सिस्टम से आपकी इंफॉर्मेशन को एक्सेस कर सकता है। ये होता है मल्टी यूज़र। थर्ड है सिंगल टास्किंग। सिंगल टास्किंग में आपका कंप्यूटर जो है पर्टिकुलर एक ही चीज़ के लिए बना होता है। जैसे अगर हम वेदर फोरकास्टिंग की बात करें तो वो ऐसे कंप्यूटर हैं जो सिर्फ वेदर फोरकास्टिंग ही करेंगे, आप उन पे गेम्स नहीं खेल सकते हैं, उन पर आप किसी एक पर्टिकुलर काम को ही कर सकते हैं। फोर्थ है मल्टीटास्किंग। मल्टीटास्किंग में आप एक टाइम पर अपने कंप्यूटर में एक से ज़्यादा काम को कर सकते हैं। समटाइम जैसे कि आप कुछ काम भी करते हैं, साइड बाय साइड आप गाना भी चला देते हैं, या समटाइम आप प्रोग्राम को थोड़ी देर के लिए क्लोज़ करके अगर चाहें तो गेम्स भी खेल सकते हैं। तो एक ऐसा सिस्टम जिस पे आप एक से ज़्यादा एक्टिविटीज़ को या टास्क को परफॉर्म कर पा रहे हैं, वो है आपका मल्टीटास्किंग। देन अब हम एग्जांपल देखेंगे operating system के बारे में कि कौन-कौन से operating system है। तो ये कुछ पॉपुलर नाम है operating system के बारे में। अब स्पेसिफिकली सिर्फ ये पांच ही operating system नहीं है, operating system बहुत हैं, लेकिन ये operating system बहुत पॉपुलर हैं, जैसे कि यूनिक्स, लिनक्स, विंडो, आईओएस और एंड्रॉयड। ये ऐसे operating system हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हैं और काफ़ी ज़्यादा यूज़ किए जाते हैं। नेक्स्ट अब हम बात करेंगे operating system की एडवांटेजेस के बारे में। तो ये इंश्योर करता है कि कंप्यूटर हार्डवेयर प्रॉपर और एफिशिएंट वे में यूज़ की जा सके। तो चाहे आपका CPU है, रैम है, रोम है, मदरबोर्ड्स हैं, जो भी आपके हार्डवेयर्स हैं, उनको अच्छे तरीके से यूज़ कर पाएँ, ये देखना operating system का काम होता है कि हर एक हार्डवेयर एक दूसरे से अच्छे से कनेक्टेड है।
ये अलो करता है डिफरेंट एप्लीकेशंस को एक्यूरेटली रन करने के लिए। जैसे कि अगर आपको म्यूज़िक प्ले करना है तो म्यूज़िक का एक ऐप होगा, कोई गेम हो गई या Software हो गया, जैसे कि आपका M S Office, M S Word, तो ये सारे एप्लीकेशंस अच्छे से काम करते रहें, ये भी देखना operating system का काम होता है। Operating system आपका फाइल्स, इंफॉर्मेशन और डेटा को मैनेज करके रखता है, चाहे वो टेम्पररी हो या फिर परमानेंट। नेक्स्ट है, ये कंट्रोल करता है इनपुट आउटपुट डिवाइसेस की वर्किंग को। तो कमांड सही से दी जा रही है, कमांड देने में कोई प्रॉब्लम तो नहीं आ रही है, सिस्टम को जब कमांड दी जा रही है तो वो आउटपुट अच्छे से दे रहा है, सारी इनपुट डिवाइसेस अच्छे से कंप्यूटर के साथ कनेक्टेड हैं या नहीं है, ये सब देखना भी आपके operating system का काम होता है। एंड लास्ट है मैनेजिंग सिक्योरिटी। ये हमने पॉइंट पहले भी डिस्कस किया कि अगर कोई भी थ्रेट लगता है किसी फाइल में या किसी डॉक्यूमेंट में तो कंप्यूटर आपको उसके लिए पहले ही वॉर्न कर देता है। तो ये था operating system का मीनिंग, उसके functions, types, example and last में हमने देखी इसकी एडवांटेजेस। नेक्स्ट, अगर आपको Linker and Loader, Motherboard, Software और CPU के बारे में जानना है तो वीडियो को डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है, आप इसे चेक कर सकते हैं।